हेलो इस्टूडेंट आज हम क्लास 10 exercise 3.7 का question 7 का first discuss करने वाल है जिसमें कि हमको question में दिया हुआ है solve the following pair of linear equations तो हमारा equation है यहाँ PX plus QY equal to P minus Q फिर दूसरा है QX minus PY equal to P plus Q तो हमको इसको solve करना है तो चलिए हम इस question को solve करते हैं तो हमको यहाँ पर X और Y का value निकालना है ठीक है तो हम यहाँ इसको elimination method से solve करेंगे तो first वाला हमारा equation क्या है PX plus QY equal to P minus Q second वाला equation क्या है QX minus PY equal to P plus Q अब हम यहां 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 तो X X वाले को cancel करेंगे यह Y Y को वाले को cancel करेंगे तो हम यहां X वाले को cancel कर रहे है ठीक है तो हम यहां first और second equation में क्या multiply करेंगे जो मेरा X वाला cancel हो जाएगा तो हम first वाले में q से multiply कर देंगे और second वाले में p से multiply कर देंगे तो जब हम first वाले equation में q से multiply करेंगे तो यह वाला क्या हो जाएगा p q x plus यह क्या हो जाएगा q square y equal to q bracket p minus q फिर second वाले equation में p से multiply करेंगे तो यह क्या हो जाएगा p q x minus p square y equal to p bracket p plus q हम first वाले equation में से second वाले equation को गटा देंगे subtract कर देंगे ठीक है तो सबका sign क्या हो जाएगा बदल जाएगा यह plus है minus हो गया यह minus है plus हो गया यह plus है minus हो गया तो x x वाला क्या हो गया यहां से cancel इधर क्या हो गया यह इन दोनों में से y को क्या ले रहे है common तो y को ले ले लेंगे common तो उपर वाले के पास क्या बचा नीचे वाले को पहले लिख रहे हैं नीचे वाला क्या है P स्क्वार फिर उपर वाला क्या आगया Q स्क्वार एक वल टू यहां से इसको क्या लिख लेंगे है क्यों इंटू ब्रेकट पी माइनस क्यू फिर यह माइनस हो जाएगा पी ब्रेकट प्लस क्यूं यह हो गया Y ब्रेकट पी स्क्वार प्लस Q स्क्वार पी स्क्वार प्लस क्यूं स्क्वार एक वल टू यह हो जाएगा Q इंटू P Q P plus minus minus q square फिर minus p square minus plus minus p q तो q p plus में और q p minus में यह दोनों यहां से क्या हो जाएगा cancel इसके बाद इसको क्या लिख लेंगे y bracket p square plus q square equal to इन दोनों में से माइनस को क्या ले लेंगे common ले लेंगे तो यह हमारा क्या जागा q² प्लस p² यह हो गया माइनस ब्रैकेट q² प्लस p² यह multiply में equal to कई side आगा तो किसमें चलागा डिवाइड में p² प्लस q² तो p² प्लस q² यहां से क्या हो जागा कैंसिल तो हमको यहां पर क्या मिलेगा हमको यहां क्या मिल जाएगा y equal to minus 1 y equal to क्या गया हम लोग का minus 1 अब y equal to minus 1 को हम first वाले equation में put कर देंगे तो first वाले equation मेरा क्या है px plus qy equal to p minus q y के value को हम put कर रहें px plus q into y का value क्या है minus 1 equal to p minus q यह हो गया px यह plus minus क्या हो जाएगा minus q equal to p minus q तो हम यहां से लिख लेंगे px equal to p minus q यह minus q plus है equal to के side आएगा तो क्या हो जाएगा तो x equal to यहां से क्या गया वन तो हमारा यहां से answer क्या आ गया हमारा इंसर आ गया यहां से x equal to one और y equal to अच्छा लगाओ तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें कमेंट करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जादा जादा शेयर करें